नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Ganpati Dharma Sanmarg. दोस्तों, कन्या राशि वालों, शनि की ढैया चल रही है और 24 जनवरी 2020 को आपकी ढैया खत्म हो जाएगी। 2020 में आपका समय कैसा रहेगा? शनिदेव आपके पंचम भाव यानी मकर राशि में जब जाएंगे और राहु केतु दसम और चतुर्थ भाव में होंगे, तो इन सभी ग्रहों के भ्रमण के आधार पर आपके जीवन में क्या प्रभाव पड़ेगा, आज हम ये बताने की कोशिश करेंगे। 2020 ये आपके जीवन का एक टर्निंग पॉइंट साबित हो सकता है। नवंबर तक देवगुरु बृहस्पति धनु राशि में रहेंगे और फिलहाल तो 18 सितंबर को शनिदेव वक्री से मार्गी हो रहे हैं और 4 नवंबर को देवगुरु बृहस्पति धनु राशि में आ जाएंगे, यानी कि शनिदेव, केतु और गुरु तीनों एक साथ हो जाएंगे और इस जगह पे 24 जनवरी तक साथ रहेगा शनिदेव का, उसके बाद शनिदेव वहां से निकल जाएंगे। जीवन साथी के साथ आपको तालमेल थोड़ी सी बनानी होगी। परिवार में एक दूसरे के साथ रहें, ये ज़्यादा अच्छा रहेगा और संतान पक्ष से शुभ समाचार मिलेगी। संतान होने के भी योग बनते हैं और संतान के तरफ से भी आपका सर ऊंचा होगा और थोड़े से खर्चे भी दिख रहे हैं। धन संपत्ति के मामलों में भी आपको सतर्क रहना होगा और इस समय अगर आप लोन वगैरह लिए हुए हैं तो आप इसे चुकता कर पाएंगे, क्योंकि अच्छे योग भी बनेंगे, धन भी आता रहेगा। कहीं को इस धन के मामलों में कोई खास दिक्कत नहीं है, लेकिन हाँ, आप किसी को उधार ना दें, पर अगर आपने किसी को दिया है तो वो वापस आपको मिल जाएगा। शेयर बाजार वगैरह में अगर किस्मत आप आजमाना चाहते हैं तो जल्दबाजी में निर्णय मत लीजिएगा। अगर जॉब की बात करें तो एक अच्छी नौकरी मिलती दिखती है, आप मेहनत कीजिए, आपका मेहनत आपका साथ देगा। नौकरी में पदोन्नति के भी योग बनेंगे और स्थान परिवर्तन के भी योग बनेंगे। सुंदर सा समय है। अगर आप व्यवसायी हैं तो बहुत अच्छा है समय, क्योंकि धन लाभ होते चले जाएंगे। हाँ, हालांकि परिश्रम करना होगा, लेकिन उसी अनुसार आपको लाभ भी होंगे। अगर आपका कोई व्यवसाय, बिजनेस साझेदारी में है, पार्टनरशिप में, तब यहाँ पर थोड़े से धैर्य से काम लीजिएगा, लेकिन आपको धीरे-धीरे इनकम आपकी बढ़ती चली जाएगी। आप विद्यार्थी हैं, पढ़ाई लिखाई करते हैं, मेहनत कीजिए, आपको इसके परिणाम भी शुभ ही मिलेंगे और अच्छा मौका है, लाभ जरूर उठाइएगा इसका। वैसे आपकी जो कमजोरी है उसे दूर करें, आलस्य मत कीजिएगा, फिर देखिए कैसे किस्मत साथ देती है। स्वास्थ्य की बात करें तो स्वास्थ्य यहाँ पर उत्तम बना रहेगा, लेकिन फिर भी शनिवार के दिन अगर एक बार हनुमान चालीसा का पाठ कर लेते हैं तो जीवन में कहीं कोई दिक्कत नहीं आएगी। लव लाइफ की बात करें या वैवाहिक जीवन की, तो थोड़े से संभल के रहिएगा। वैवाहिक जीवन में झगड़े लड़ाई जैसी चीज़ें अगर हो भी तो आप अपनी बुद्धिमानी से इन्हें दूर करें। लव लाइफ में है तो यहाँ भी जहाँ तक संभव हो मीन नेक्स्ट निकालने से जो होते हैं छोटी छोटी बातों को इशू मत बनाइएगा, तभी आपका ये लाइफ चलेगा। उपाय के तौर पर अगर किसी बात को लेकर हाँ ना स्थिति हो तो वो काम मत कीजिएगा और हनुमान चालीसा पढ़ते रहें। हर हर महादेव।